ओम श्री परमात्मनाय नमः। नवरात्रि के छठे दिवस में कुष्मांडा माता की आप सबों की आशीर्वाद मिले और हमारी ओर से भी ढेर सारी बधाइयां हैं, शुभकामना हैं। आज श्री दुर्गा सप्तशती की अखंड पाठ के तहत ही मैं ग्यारहवां पाठ, ग्यारहवें अध्याय का पाठ करने जा रहा हूं, जो कि मान्यता के अनुसार इसका अगर नियमित पाठ आप करते हैं तो आपकी भौतिक सुविधाएं मिलती है। यानी कि ये जो संसारिक सुख है, जो जो वस्तुएं आप समझ सकते हैं टेंजिबल, जो गुड्स हैं, कंज्यूमेबल प्रोडक्ट्स हैं, ड्यूरेबल्स हैं, ये सब आपको भौतिक सुख प्राप्त होती है। तो आइए इसी उद्देश्य से हम इसका पाठ प्रारंभ करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें ताकि हमारा चैनल आपकी तरह ही प्रगति और उन्नति करे। और मैं अब नरेंद्र कुमार कथावाचक आपके साथ ग्यारहवां अध्याय के साथ आगे बढ़ता हूं। एकादशो अध्यायः। ओम बाल रवि विदितो मिंदुरे किरीटाम तुंग कुंचाम नयनत्रय उक्ताम अस्मेर मुखीम वरदांग कुसुमासाम भीतिकराम प्रभजे भुवनेशीम। ओम ऋषिरुवाच देव्या हते तत्र महासुरेंद्रः सेन्द्रासुरा वहिन पुरोगमास्ताम कात्यायनी तुष्ट वरिष्ठाविद विकासी वक्त्रा काब्ज विकासिता। मैं भुवनेश्वर देवी का ध्यान करता हूँ, उनके श्री अंगों की आभा प्रभात काल के सूर्य के समान है और मस्तक पर चंद्रमा का मुकुट है। वे उभरे हुए स्तनों और तीन नेत्रों से युक्त हैं। उनके मुख पर मुस्कान की छटा छाई रहती है और हाथ में वरद, अंकुश, पास और अभय मुद्रा शोभा देती है। ऋषि कहते हैं, देवी के द्वारा वहां महादैत्यपति शुंभ के मारे जाने पर इंद्र आदि देवता अग्नि को आगे करके उन कात्यायन देवी की स्तुति करने लगे। उस समय अभीष्ट की प्राप्ति होने से उनके मुख कमल दमक उठे और उनके प्रकाश से दिशाएं भी जगमगा उठी थी। देवी प्रपन्नाति हरे प्रसीद प्रसीद मार्त जगहतो अखिलस्य प्रसीद विश्वेश्वरी पाहि विश्वम त्वामीश्वरी देवी चराचरस्य आधारभूते जगतस्य मेका महेश्वर रूपेण यतः स्थितासि अपाम सूर स्वरूप स्थिता त्वयत दापत्यते कृत्यस्य मंगल वीर्यः।
त्वं वैष्णवी शक्तिरंत्य वीर्या विश्वस्य बीजम परमासी माया सम्मोहितम देवी समह समस्तमेतत् त्वं वै प्रसन्ना भुवि मुक्ति हेतुः विद्यां समस्त देवी भेदाम स्त्रिय समस्ता सकलाः जगत्सु। देवता बोले, शरणागत की पीड़ा दूर करने वाली देवी हम पर प्रयत्न होएं, संपूर्ण जगत की माता प्रसन्न होएं, विश्वेश्वरी विश्व का रक्षा करें। देवी तुम ही चराचर जगत की अधीश्वरी हो, तुम इस जगत का एकमात्र आधार हो, क्योंकि पृथ्वी रूप में ही तुम्हारी ही स्थिति है। देवी तुम्हारा पराक्रम अलंघनीय है, तुम ही जल रूप में स्थित होकर संपूर्ण जगत को तृप्त करती हो। तुम अनंत बल संपन्न वैष्णवी शक्ति हो, इस विश्व की कारणभूता परामाया हो। देवी तुम, तुमने इस समस्त जगत को मोहित कर रखा है, तुम ही प्रसन्न होने पर इस पृथ्वी पर मोक्ष की प्राप्ति कराती हो। देवी संपूर्ण विद्याएं तुम्हारी ही भिन्न भिन्न स्वरूप हैं, जगत में जितनी स्त्रियां हैं वो सब तुम्हारी ही मूर्तियां हैं। त्वक्वा पुरितंबयत का ते स्तुतिः अस्तव्य परा परोक्तिः सर्वभूता यदा देवी स्वर्ग मुक्ति प्रदायनी। त्वं स्तुता स्तुते का वा भवन्तु परमोक्तयः सर्वस्य बुद्धिरूपेण जनस्य हृदय संस्थिते स्वर्गापरदे देवी नारायणी नमस्तुते। कालाकाष्ठिके द्विरूपेण परिणाम प्रदायिनी विश्वस्वर परतो शक्ते नारायणी नमस्तुते। सर्वमंगल मांगले शिवे सर्वासाधिके शरण्य त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। सृष्टि स्थिता विनाशम शक्तिभूते सनातनी गुणाश्रय गुणा गुणमये नारायणी नमस्तुते। जगदम्ब, एकमात्र तुमने ही इस विश्व को व्याप्त कर रखा है, तुम्हारी स्तुति क्या हो सकती है? तुम तो स्तवन करने योग्य पदार्थों से परे एवं परावाणी हो। जब तुम सर्वस्वरूपा देवी स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली हो, तब इसी रूप में तुम्हारी स्तुति हो गई। तुम्हारी स्तुति के लिए इससे अच्छी उक्तियां और क्या हो सकती हैं। बुद्धि रूप से सब लोगों के हृदय में विराजमान रहने वाली तथा स्वर्ग एवं मोक्ष प्रदान करने वाली नारायणी देवी, तुम्हें नमस्कार है। कला काष्ठा आदि के रूप में क्रमशः परिणाम अवस्था परिवर्तन की ओर ले जाने वाली तथा विश्व का उपसंहार करने में समर्थ नारायणी, तुम्हें नमस्कार है। नारायणी, तुम सब प्रकार का मंगल प्रदान करने वाली मंगलमयी हो, कल्याणदायिनी शिवा हो, सब पुरुषार्थों को सिद्ध करने वाली शरणागत वत्सल्या तीन नेत्रों वाली एवं गौरी हो।
तुम्हें नमस्कार है। तुम सृष्टि पालन और संहार की शक्ति भूता सनातनी देवी गुरु गुणों का आधार और सर्व गुणमयी हो। नारायणी तुम्हें नमस्कार है। शरणागत दीना प्रत्य परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। हंस युक्त विमानस्थे ब्रह्माणी रूप धारिणी कौशाम्बछारिके देवी नारायणी नमस्तुते। त्रिशूल चंद्राधीरे महावृष भवाहिनी महेश्वरी स्वरूपेण नारायणी नमस्तुते। मयूर कुक्कुट वृते महाशक्ति धरेण धे कौमारी रूप संस्थाने नारायणी नमस्तुते। शंख चक्र गदा शंखनी गृहतम परमाम युधे प्रसीद वैष्ण वीरूपे नारायणी नमस्तुते। गृहीतो ग्रम ग्रहा ग्रम हाचक्रे दृष्टो धृत वसुंधरे वराह रूपिणी शिवे नारायणी नमस्तुते। नृसिंहा रूपे गेरण हंतुम दैत्यान कृतोग्यमे त्रैलोक्य त्रणान सहिते नारायणी नमस्तुते। शरण में आए हुए दीनों और पीड़ितों की रक्षा में संलग्न रहने वाली तथा सबकी पीड़ा दूर करने वाली नारायणी देवी तुम्हें नमस्कार है। नारायणी, तुम ब्राह्मणी का रूप धारण करके हंसा हंसों से जीते हुए विमान पर बैठती और कुश मिश्रित जल छिड़कती रहती हो, तुम्हें नमस्कार है। महेश्वरी रूप से त्रिशूल, चंद्रमा और सर्प को धारण करने वाली तथा महान वृषभ को पीठ पर बैठाने वाली नारायणी देवी तुम्हें नमस्कार है। मोरों और मुर्गों से घिरी रहने वाली तथा महाशक्ति धारण करने वाली कौमारी रूप धारिणी निष्पापे नारायणी तुम्हें नमस्कार है। शंख, चक्र, गदा और संग धनुष रूप उत्तम आयुधों को धारण करने वाली वैष्णवी शक्ति रूपा नारायणी तुम प्रसन्न हो, तुम्हें नमस्कार है। हाथ में भयानक महाचक्र लिए और दाढ़ों पर धरती को उठाए वराही रूप धारिणी कल्याणमयी नारायणी तुम्हें नमस्कार है। भयंकर नृसिंह रूप से दैत्यों के वध के लिए उद्योग करने वाली तथा त्रिभुवन की रक्षा में संलग्न रहने वाली नारायणी तुम्हें नमस्कार है। किरीटेन महाव्रजे सहस्त्रनयनो उज्ज्वले वृक्ष प्राणहरे चौंद्री नारायणी नमस्तुते। शिवदूती स्वरूपेण हृदयत्य महाबले घोर रूपे महारावे च नारायणी नमस्तुते। द्रष्टाकराल वदने शिरोमला विभूषणे चामुंडे मुंडन थने नारायणी नमस्तुते। लक्ष्मी लज्जे महाविद्ये साधे पुष्टि सुवदे ध्रुवे महारात्रि महाविद्ये नारायणी नमस्तुते। मेधे सरस्वती वरे भूते राभवी तामसी नियते त्वं प्रसि देशे नारायणी नमस्तुते। मस्तक पर किरीट और हाथ में महाव्रज धारण करने वाली सहस्त्र नेत्रों के कारण नेत्रों के कारण विदीप्त दिखाई देने वाली और वस्त्रासुर के प्राणों का अपहरण करने वाली इंद्र शक्ति रूपा नारायणी देवी तुम्हें नमस्कार है। शिवदूती रूप में दैत्यों की महती सेना का संहार करने वाली, भयंकर रूप धारण तथा विकट गर्जना करने वाली नारायणी तुम्हें नमस्कार है। दाढ़ों के कारण विकराल मुख वाली मुंडमाला से विभूषित मुंडमर्दनी चामुंडा रूपा नारायणी तुम्हें नमस्कार है। लक्ष्मी, लज्जा, महाविद्या, श्रद्धा, पुष्टि, स्वधा, दुर्वा, महारात्रि तथा महा अविद्या रूप नारायणी तुम्हें नमस्कार है। मेधा, सरस्वती, वरा, श्रेष्ठा, भूति, ऐश्वर्य रूपा, ब्राभरी, भूरे रंका अथवा पार्वती, तामसी, महाकाली, नियता, संयम परायणा तथा ईशा सबकी अधीश्वरी रूपी नारायणी तुम्हें नमस्कार है। सर्वस्वरूपे सर्वे से सर्वशक्ति सम्मित्रता भयस्मास्त्री नो देवी दुर्गे देवी नमस्तुते। एतते वदम सौम्यम लोचनस्ते भूषितम पातु न सर्वभीतस्य कात्यायनी नमस्तुते। ज्वालाकरामस्ते ग्रेमस्त सूदनम त्रिशूलम पातु नो भीते भद्रकाली नमोस्तुते। हीनस्थि दैत्य तेजांसी स्वनेन नापूर्वी या जागता सा घंटा पातु नो देवी पावेभ्यो सुतानिव। असुरा सृग साप कृत्यस्य करोज्ज्वलः शुभाय खड्गो भवतु चंडिके त्वाम नतः वयाम। सर्वस्वरूपा सर्वेश्वरी तथा सब प्रकार की शक्तियों से संपन्न दिव्य रूपा दुर्गे देवी, सब भयों से हमारी रक्षा करो, तुम्हें नमस्कार है। कात्यायनी यह तीन लोचनों से विभूषित तुम्हारा सौम्य मुख सब प्रकार से भयों से हमारी रक्षा करे, तुम्हें नमस्कार है। भद्रकाली ज्वालाओं के कारण विकराल प्रतीत होने वाली अत्यंत भयंकर और समस्त असुरों का संहार करने वाला तुम्हारा त्रिशूल भव से भय से हमें बचाएं, तुम्हें नमस्कार है देवी। जो अपनी ध्वनि से संपूर्ण जगत को व्याप्त करके दैत्यों के तेज नष्ट किए देता है, वह तुम्हारा घंटा हम लोगों की पापों से उसी प्रकार रक्षा करे जैसे माता अपने पुत्रों की बुरे कर्मों से रक्षा करती है। चंडिके, तुम्हारे हाथों में सुशोभित खड़ग जो असुरों के रक्त और चर्बी से चर्चित हैं, हमारा मंगल करें, हमें तुम्हें नमस्कार करते हैं। रोगाशेषनाभिपंसिति तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भीष्टान तत्वाश्रिताम न विपन्नराणाम त्वामाश्रिता हस्त्रताम प्रयन्ति। यत कीर्तम यत कत्नम त्वाज्ञाम धर्म दिश्याम देवम महासुरणाम रूपेण कर्मूर्धा अमूर्ति कृत्वाम्बिके तत्व तत्प्रकरोति कान्या विद्यासु शास्त्रेषु विवेक दीपे पेवादसु वाक्येषु च का वदन्या ममत्वगर्ते अति महा अंधकारे विभाग्रमयते दीव विश्वम। देवी, तुम प्रसन्न होने पर सब रोगों का नाश कर देती हो और कुपित होने पर मनोवांछित सभी कामनाओं का नाश कर देती हो। जो लोग तुम्हारी शरण में जा चुके हैं उन पर विपत्ति तो आती ही नहीं। तुम्हारी शरण में गए हुए मनुष्य दूसरे को शरण देने वाले हो जाते हैं। देवी अंबिके, तुमने अपने स्वरूप को अनेक भाग में विभक्त करके नाना प्रकार के रूपों से जो इस प्रकार इन धर्मद्रोही महादैत्यों का संहार किया है, वह सब दूसरी कौन कर सकती है? विद्याओं में ज्ञान को प्रकाशित करने वाले शास्त्रों में तथा अधिवाक्यों देवों में दूसरे सिवा और किसका वर्णन है, तथा तुमको छोड़कर दूसरी कौन ऐसी शक्ति है जो इस विश्व को अज्ञानमय घोर अंधकार से परिपूर्ण ममता रूपी गढ़े में निरंतर भटका रही हो। रक्षांसि यत्रो ग्रविशाश्च नागः यत्रारवो दस्यु बलानि यत्र दवानलो यत्र तदाब्धिमदो तत्र स्थिता त्वां परिपसि विश्वं विश्वेश्वरी त्वां परिपासि विश्वं विश्वात्मिका धर्यसिति विश्वं विश्वेन्धवा भवति भवन्ति विश्वास्रवा ये स्वत्वयि भक्ति निर्मा। देवी प्रसीद परिपाल्य नौर्य भीते नृत्य यथासुर वधाय दुनिया सदा। पापानि सर्वजागता प्रशमनयासु उत्पाद पाक निजातम महोपरसगान। जहाँ राक्षस भयंकर विष वाले सर्प, जहाँ शत्रु, जहाँ लुटेरों की सेना और जहाँ दवानल हो, वहाँ तथा समुद्र के बीच में भी साथ रहकर तुम विश्व की रक्षा करती हो। विश्वेश्वरी, तुम विश्व का पालन करती हो, विश्वरूपा हो, इसीलिए संपूर्ण विश्व को धारण करती हो। तुम भगवान विश्वनाथ की भी वंदनीय हो। जो लोग भक्ति पूर्वक तुम्हारे सामने मस्तक झुकाते हैं वे संपूर्ण विश्व को आश्रय देने वाले होते हैं। देवी प्रसन्न हो, जैसे इस समय असुरों का वध करके तुमने शीघ्र ही हमारी रक्षा की है, उसी प्रकार हमें शत्रुओं के भय से बचाओ, संपूर्ण जगत का पाप नष्ट कर दो और उत्पात एवं पापों के फलस्वरूप प्राप्त होने वाले महामारी आदि बड़े-बड़े उपद्रवों को भी शीघ्र दूर करो। प्राणतानाम प्रसीद त्वम देवी विश्वहारिणी त्रैलोक्यवासिनां लोकानां वरद भव। देवी वाच्य वरदाम सुरगणा वरम यन्मनस्यस्ते तम वृणस्त्यव्य प्रक्ष्यामि जगतामु परकारम। देवुवाच्य सर्वाबाधन परसनमन त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यमस्य द्वैरिविनाशनम। देव्युवाच वैवस्वतन्ते प्राप्ते अष्टाविंशति मिते युगे शुंभ्यो निशुंभ्यश्च वालुस्त्यते महासुरो नंदगोपगृहे जाता यशोदाग्र भारव संभवा ततस्तस्य नास्यस्मि विंध्याचल विषायिनी। विश्व का पीड़ा दूर करने वाली देवी, हम तुम्हारे चरणों पर पड़े हुए हैं, हम पर प्रसन्न हो। त्रिलोक निवासियों की पूजनीय परमेश्वरी, सब लोगों को वरदान दो। देवी बोली, देवताओं, मैं वर देने को तैयार हूँ, तुम्हारे मन में जिसकी इच्छा हो वह वर मांग लो, संसार के लिए उस उपकारक वर को अवश्य दूंगी। देवता बोले, सर्वेश्वरी, तुम इसी प्रकार तीनों लोकों की समस्त बाधाओं को शांत करो और हमारे शत्रुओं का नाश करती रहो। देवी बोली, देवताओं, वैवस्वत मन्वंतर के 28वें युग में शुभ, शुंभ और निशुंभ नाम के दो अन्य महादैत्य उत्पन्न होंगे। तब मैं नंद गोप के घर में उसकी पत्नी यशोदा के गर्भ में अवतीर्ण हो विंध्याचल में जाकर रहूंगी और उक्त दोनों असुरों का नाश करूंगी। पुनरप्त्य दी रौद्रेण रूपेण पृथिवीतले अवतीर्य हनिष्यामि वैपच्य चिंतास्तु दानवान भक्षस्याश्च तानुग्रान वैप्रचन्या महासुरान रक्तादंता भविष्यन्ति दाडिमिषि कुसुमोपमा। ततो मा देवता स्वर्गे मर्त्यलोके च मानवा अस्तुवन्तो व्यवहारिष्यन्ति सततं रक्तदंतिकाम। भूयश्च सत वार्षिक्य मनश्च वृष्टयामनस्य भी मुनिभः संसुतः भूमो संभिवस्यानि जा। ततः सतेन नेत्राणां निरीक्षस्यामि यन्मुनीन कीर्त्यस्ति मनुजः शताभिक्षिमित माम ततः। ततो अहमखिलं लोकमात्म हे देह समुद्भवे <coughs> भरिष्यामि सुराः सकैराविष्ट्रा प्राणधारक। फिर अत्यंत भयंकर रूप से पृथ्वी पर अवतार लेकर मैं <clears throat> वह प्रचित नाम वाले दानवों का वध करूंगी। उन भयंकर महादैत्यों को भक्षण करते समय मेरे दांत अनार के फूल के भांति लाल हो जाएंगे। तब स्वर्ग में देवता और मृत्युलोक में मनुष्य सदा मेरी स्तुति करते हुए मुझे रक्तदंतिका कहेंगे। फिर जब पृथ्वी पर सौ वर्षों के लिए वर्षा रुक जाएगी और पानी का अभाव हो जाएगा, उस समय मुनियों के स्तवन करने पर मैं पृथ्वी पर अयोनिजा रूप में प्रकट होंगी और सौ नेत्रों से मुनियों को देखूंगी। अतः मनुष्य शताक्षी उस नाम से मेरा कीर्तन करेंगे। देवताओं, उस समय मैं अपने शरीर से उत्पन्न हुए <clears throat> शंकाओं द्वारा समस्त संसार का भरण पोषण करूंगी। जब तक वर्षा नहीं होगी तब तक वे शाक ही सबके प्राणों की रक्षा करेंगे। शाकंभरी रीते विख्यातिं तदा यास्याम्यहं भुवि तत्रैव च वधिष्यामि दुर्गमाख्यं महासुरं। दुर्गा देवीति विख्यातं तन्मे नाम भविष्यति। पुनश्चाहं यदा भीमं रूपं कृत्वा हिमालय रक्षांसि भक्षयिष्यामि मुनीनां त्राणकरात्। तदा मां मुनयः सर्वे स्तुष्यन्तां नर्ममुत्या भीमा देवी ते विख्यातं तन्मे नाम भविष्यति। यदा ऋणाख्यत्रैलोक्य महाबन्धा करिष्यति तदा तदाहं ब्राह्मणं रूपं कृत्वा संख्ये इष्टपदं त्रैलोक्यस्य हितार्थार्थ वधिष्यामि महासुरम। ऐसा करने के कारण पृथ्वी पर शाकंभरी के नाम से मेरी ख्याति होगी। उसी अवतार में मैं दुर्गम नामक महादैत्य का वध भी करूंगी। इससे मेरा नाम दुर्गा देवी के रूप में प्रसिद्ध होगा। फिर मैं जब भीम रूप धारण करके मुनियों की रक्षा के लिए हिमालय पर रहने वाले राक्षसों का भक्षण करूंगी, उस समय सब मुनि भक्ति से नतमस्तक होकर मेरी स्तुति करेंगे। तब मेरा नाम भीमा देवी के रूप में विख्यात होगा। अब अरुण नामक दैत्य तीनों लोक में जब आएगी भा, आएगा, भारी उपद्रव मचाएगा, तब मैं तीनों लोकों का हित करने के लिए छह पैरों वाले असंख्य भ्रमरों का रूप धारण करके उस महादैत्य का वध करूंगी। भ्रामरीरत च मा लोकास्तदा अस्त्योस्तिति सर्वतः इत्थं यथा यदा बाधा दानवेथ्या भविष्यन्ति तदा तदावतरी करिष्यामि करिष्यमे।
इस तरह से यह ग्यारहवां अध्याय समाप्त होता है। उस समय सब लोग भ्रामरी के नाम से चारों ओर मेरी स्तुति करेंगे। इस प्रकार जब जब संसार में दानवी बाधा उपस्थित होगी तब तब अवतार लेकर मैं शत्रुओं का संहार करूंगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Living Happily को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पुश कर लीजिए ताकि आपके अभिरुचि के मुताबिक अगर आती है तो आप उसे देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपने जीवन का अमूल्य समय Living Happily नरेंद्र कुमार कथावाचक के साथ बिताते हैं, इसके लिए फिर मिलता हूं बारहवें अध्याय के में इसी श्रृंखला में।